jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand होमगार्ड चयन में भारी गड़बड़ी। होमगार्ड चयन में गड़बड़ी की बात उजागर हुई है। इसमें गैर योग्यता वालों का भी तकनीकी श्रेणी में चयन कर लिया गया है। Ranchi शहरी क्षेत्र के लिए 409 होमगार्ड का चयन किया गया। इसकी मेधा सूची 14 अप्रैल 2022 को जिला प्रशासन ने प्रकाशित की थी। इसमें प्रशासन ने एक सप्ताह में आपत्ति मांगी थी। मामले में अभ्यर्थी अभिमन्यु कुमार रोल नंबर 222 ने मेधा सूची में भारी गड़बड़ी की बात करते हुए डीसी के यहाँ सोमवार को आपत्ति दर्ज कराई। उसमें कहा है कि मेधा सूची में अभ्यर्थी पिंटू कुमार ने वर्तमान पता जोड़ा तालाब रानी बागान और स्थानीय पता एसडीओ के आवासीय परिसर को बताया है। अभ्यर्थी करण कुमार ने home guard training centre CTI Dhurwa को अपना वर्तमान व स्थानीय पता दिखाया है। इन दोनों के नाम मेधा सूची में है। पिंटू कुमार शारीरिक परीक्षा में भी फेल हो गए थे। ऐसे में उनका चयन कैसे हो गया? शारीरिक परीक्षा की वीडियो रिकॉर्ड से इसका खुलासा हो सकता है। Hemant सरकार दस रुपए में दे रही धोती व साड़ी। Jharkhand सरकार गरीबों को अतिरिक्त राशन कार्ड उपलब्ध कराने के साथ अनुदानित दर पर सोना सोबरन धोती साड़ी योजना के तहत वस्त्र उपलब्ध करा रही है। इस योजना से राज्य के बीपीएल धारियों को लाभ मिल रहा है। योजना के लिए सरकार ने 500 करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। बता दें, लाभुकों को साल में दो बार इस योजना के तहत दस रुपए में धोती लुंगी साड़ी दी जा रही है। राज्य में संतावन पॉइंट ग्यारह लाख परिवारों को योजना के तहत लाभान्वित करने का लक्ष्य सरकार ने तय किया है। बता दें, राज्य सरकार द्वारा छप्पन लाख उनचास हजार आठ सौ सत्रह योग्य लाभुकों को योजना का लाभ दिया भी जा चुका है। Ranchi में पति ने पत्नी को लोढ़ा से मारकर की हत्या। Jharkhand के Ranchi जिले के चान्हो थाना क्षेत्र के सोस गांव में ससुराल आए पति ने सोमवार की रात को पत्नी सावित्री देवी को लोढ़ा से मारकर हत्या कर दी। पत्नी की हत्या करने के बाद चंदवा के बेतर बरवा टोली निवासी पति रमेश महली ससुराल से फरार हो गया। बता दें, मृतका सावित्री देवी ने तीन बच्चे की मां है। मृतका सावित्री देवी की शादी दस साल पहले रमेश महली के साथ हुई थी। 20 अप्रैल से बदलेगा मौसम का मिजाज। Jharkhand में 20 अप्रैल से मौसम का मिजाज बदलने की संभावना है। बताया जा रहा है कि 20 और 21 अप्रैल को राज्य के उत्तर पूर्वी और उससे लगे निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। इस दौरान गर्जन और वज्रपात भी हो सकता है। 20 से 22 अप्रैल तक हवा की गति सामान्य से अधिक रह सकती है। हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे रहने का अनुमान है। वहीं 22 अप्रैल को राज्य के दक्षिणी पूर्वी तथा निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज का गर्जन और वज्रपात की भी आशंका है।
गिरिडीह में तालाब में डूबने से दो भाइयों की मौत। गिरिडीह जिला अंतर्गत नौडीहा ओपी क्षेत्र के गोरो पंचायत में नहाने के दौरान तालाब में डूबने से दो सगे भाइयों की मौत हो गई। बताया गया कि स्कूल से आने के बाद दोनों भाई तालाब में नहाने गए थे। इसी दौरान दोनों की डूबने से मौत हो गई। जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर दोनों शव को कब्जे में लेकर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। इधर दो भाइयों की मौत पर गांव में मातम पसर गया है। पार्षद के पति की हत्या का मास्टरमाइंड समेत पांच गिरफ्तार। हिंदपीढ़ी थाना क्षेत्र के वार्ड संख्या सत्रह की पार्षद शबाना खातून के पति सह जमीन कारोबारी फिरोज उर्फ रिंकू हत्याकांड में पुलिस ने हत्या के साजिशकर्ता रियल एस्टेट कारोबारी मुर्शिद और उसके चालक सीटन समेत पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि उसने तीन शूटर सहित घटना में शामिल अन्य लोगों की तलाश जारी है। पुलिस ने घटना के बाद ही उसे हिरासत में लिया था। कड़ी पूछताछ के बाद उसने अपना गुनाह कबूल किया है। केंद्र की योजनाओं की जांच करने Jharkhand पहुंची केंद्रीय टीम। भारत सरकार के विदेश एवं शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह के अपर निजी सचिव सेराम तोम्बी मैतेई मंगलवार को दो दिवसीय दौरे पर Jharkhand पहुंचेंगे। वह भारत सरकार की ओर से प्रायोजित योजनाओं पर संबंधित अधिकारियों के साथ चाय पर चर्चा में शामिल होंगे। श्री मैतेई अगले दो दिनों तक Ranchi में रुकेंगे और केंद्र प्रदत्त स्कीम के साथ कोविड नाइन्टीन से जुड़ी तैयारियों पर विकसित आधारभूत संरचना, कोरोना टीकाकरण से जुड़े आंकड़ों और इसकी रफ्तार को लेकर संबंधित विभाग के अधिकारियों के साथ चर्चा करेंगे। नेशनल गेम्स घोटाला मामला। चौंतीसवें नेशनल गेम्स और मेगा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स निर्माण घोटाले की जांच से संबंधित आदेश की प्रतिलिपि सीबीआई मुख्यालय को भेज दी गई है। हाई कोर्ट ने जनहित याचिका की सुनवाई के बाद ग्यारह अप्रैल को फैसला सुनाया था। कोर्ट ने खेल उपकरणों की खरीद और मेगा स्पोर्ट निर्माण में हुई गड़बड़ी की सीबीआई जांच का आदेश दिया था। बता दें, खेल उपकरणों की खरीद के सिलसिले में गड़बड़ी की शिकायत के आधार पर तकनीकी राज्यपाल ने प्रधान महालेखाकार से स्पेशल ऑडिट कराया था। कोविड प्रोत्साहन राशि निकासी मामला। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता और उनके नज़दीकी लोगों द्वारा कोविड प्रोत्साहन राशि लेने के मामले में नया मोड़ आया है। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री के कोषांग से भेजी गई साठ लोगों की सूची में से चौवन को प्रोत्साहन राशि का भुगतान किया जा चुका है। इन्हें डोरंडा ट्रेजरी से भुगतान किया गया है। वहीं मंत्री बन्ना गुप्ता, उनके आपद सचिव सहित छह लोगों का भी भुगतान नहीं हो पाया। इनका भुगतान प्रोजेक्ट भवन के कोषागार में समय से बिल नहीं पहुंचने और आरबीआई का सर्वर बंद होने के कारण नहीं हो सका।
कृषि और किसानों के विकास के लिए बनी योजनाएँ दबी रह गई। वित्तीय वर्ष 2021-22 में कृषि और किसानों के विकास के लिए बनी दर्जन भर से ज़्यादा योजनाएँ फाइलों में ही रह गई। इसमें किसान समृद्धि योजना, कटाई के बाद सब्जियों, फलों व फूलों को बर्बाद होने से बचाने की योजना, कृषि उपकरण वितरण सहित कई योजनाएँ शामिल हैं। इनके लिए बजट में प्रावधान किया गया है और वित्तीय वर्ष के अंतिम दिनों में 25 से 31 मार्च योजनाओं की स्वीकृति हुई। फिर राज्यादेश जारी हुआ। इससे सिर्फ ट्रेजरी से पैसा निकला, लेकिन योजनाएँ लागू नहीं हो सकी। इससे किसानों को इन योजनाओं का लाभ नहीं मिला। मनरेगा जेई मनोज कुमार दस हजार रुपया घूस लेते गिरफ्तार। Ranchi एसीबी की टीम ने Jharkhand के सिमडेगा जिले के बानो चौक से दस हजार रुपये रिश्वत लेते मनरेगा जेई मनोज कुमार को रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। एसीबी की टीम उसे गिरफ्तार कर Ranchi ले गई है और पूछताछ कर रही है। बताया जा रहा है कि देव प्रसाद साहू से मनरेगा जेई मनोज कुमार के द्वारा कुआँ का प्राकलन बनाने के नाम पर घूस की मांग की थी। काफ़ी मिन्नत करने के बाद भी बिना पैसे दिए कुआँ का प्राकलन नहीं बनाया जा रहा था। इसके बाद एसीबी ने कार्रवाई कर उसे दबोच लिया है। लोहरदगा में करोड़ों का कृषि भवन बन रहा खंडर। केंद्र तथा राज्य सरकार किसानों की आय दोगुनी करने के लिए विभिन्न तरह के किसान कल्याण की योजनाओं का संचालन कर रही है। दूसरी तरफ कृषि फार्म हाउस कुड्डू में किसानों को प्रशिक्षण देने, किसानों को मौसम पूर्वानुमान की जानकारी के लिए तापमान मापक यंत्र, किसान पाठशाला के लिए भवन से लेकर कृषि फार्म हाउस में पौधा तैयार करने को लेकर पाली हाउस, कृषि फार्म हाउस में उत्पादित फसलों के भंडारण के लिए गोदाम तथा बीज प्रोसेसिंग यूनिट का निर्माण करोड़ों की लागत से कराया गया था। देखरेख तथा उपयोग के अभाव में करोड़ों की लागत से बना भवन खंडहर में जहां तब्दील हो रहा है। देवघर में जिला परिषद के लिए किसी ने नहीं भरा नामांकन। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के प्रथम चरण में देवघर, मोहनपुर और देवीपुर में नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। नामांकन के पहले दिन देवीपुर में दो और मोहनपुर में एक ग्राम पंचायत सदस्य पद के लिए उम्मीदवारों ने पर्चा भरा है। वहीं तीनों प्रखंड में मुखिया, जिला परिषद, पंचायत समिति के पद के लिए एक भी नॉमिनेशन नहीं हुआ है। उक्त जानकारी डीसी सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी मंजूनाथ भयंत्री ने दी। उन्होंने जानकारी दी कि त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर देवघर प्रखंड कार्यालय परिसर में पंचानवे मुखिया व 225 वार्ड सदस्य प्रत्याशियों ने नामांकन के लिए नाजिर रसीद खरीदा। वहीं 155 वार्ड सदस्य प्रत्याशियों ने एनआर कटाया। देवघर रोपवे हादसा। त्रिकुट रोपवे हादसे के दौरान ट्रॉली में फंसे लोगों को बचाने में इंडियन एयरफोर्स को काफ़ी मशक्कत करनी पड़ी थी। एयरफोर्स ने 26 घंटे के एयर ऑपरेशन में छोटी छोटी 28 उड़ानें भरी थी। 28 उड़ानों में गरुड़ कमांडो और एयरफोर्स के जवानों ने 11 व 12 अप्रैल को 35 लोगों को रेस्क्यू किया था। एयरफोर्स के आधिकारिक ट्विटर अकाउंट के अनुसार एयरफोर्स ने त्रिकुट हिल्स रोपवे पर फंसे यात्रियों को सुरक्षित निकालने के लिए एम आई सत्रहवीं पाँच और L A H M के तीन नामक हेलीकॉप्टर उतारे थे।
देवघर के श्रावणी मेले में धक्का मुक्की से मिलेगी निजात। श्रावणी मेले में आए कंवरियों को सुलभ जलार्पण कराने के लिए बाबा मंदिर प्रशासन लगातार व्यवस्था को बेहतर करने में लगा है। मेले में इस बार शीघ्र दर्शनम के तहत जलार्पण करने की व्यवस्था में पूरी तरह से बदलाव दिखेगा। इसकी जानकारी सोमवार को बाबा मंदिर की विधि व्यवस्था का जायजा लेने आए डीसी मंजूनाथ भयंत्री ने दी। डीसी ने बताया, शीघ्र दर्शनम ब्रिज को श्रावणी मेले से पहले टी जंक्शन से अलग कर दिया जाएगा। इससे भक्तों को कतार में धक्का मुक्की की शिकायत से भी निजात मिलेगा। मंदिर आए कंवरियों को सुलभ एवं सुरक्षित जलार्पण कराना मंदिर व जिला प्रशासन की पहली प्राथमिकता में शामिल है। मंदिर में शीघ्र दर्शनम को टी जंक्शन से अलग कर संध्या मंदिर व महाकला भैरव मंदिर के बीच से निकाल कर फील पाया तक अलग से उतारा जाएगा। वहीं बयालीस मीटर लंबा एवं एक मीटर चौड़ा इस ब्रिज को बनाने में कुल छियालीस लाख तीन सौ रुपये खर्च किए जाएंगे। धन्यवाद।